इंसान की ख्वाहिश की कोई इंतहा नहीं, इंसान की ख्वाहिश की कोई इंतहा नहीं। दो गज ज़मीन चाहिए, दो गज कफन के बाद। हेलो, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, खुश आमदीद my beautiful viewers. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है, दुआ है कि आप सब लोग खैरियत से हों और देश और दुनिया में जो हो रहा है I hope कि आप उस पर भी नज़र बनाए हुए होंगे। मेरा नाम Yasmeen Hafeez है। जो लोग भी चैनल पर नए जुड़े हैं उन सबका भी तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत है। और आप सभी से मैं माजरत चाहती हूँ क्योंकि मैं अभी कुछ वक्त से वीडियोज़ नहीं कर रही थी, लेकिन मैंने पूरी कोशिश की कि मैं आपके साथ कनेक्ट रहूँ, जुड़ी रहूँ और मैं इसीलिए कम्युनिटी पोस्ट पर कुछ कुछ शेयर भी कर रही थी चीज़ें जो मुझ तक आ रही थी। दुनिया में इतनी जंगें हो रही हैं, इतनी चालाकियाँ और मक्कारियाँ हो गई हैं, तो कम्युनिटी पोस्ट में जो मुझे जो चीज़ें मिलती थी, मुझे बहुत सारे लोग लिंक्स भेजते हैं, इंस्टाग्राम पे भी वो लिंक्स मुझे मिल रहे हैं, तो आप सबका तहे दिल से बहुत शुक्रिया। अभी इस वक्त जो हो रहा है वो ये है कि पड़ोसी मुल्क Pakistan जो है वो जो उनका यूट्यूबर्स का जो पूरा गैंग है उनको लेकर बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने आई हैं। बहुत सारी चीज़ों का जो हमें इल्म नहीं था, हम लोग उसको you know हम लोग एकदम सादा दिल लोग होते हैं। खास करके अगर मैं अपने जैसे लोगों की बात करूँ तो कोई मक्कारी नहीं होती ना जहन में, कोई ये नहीं होता कि इसको उल्लू बनाएं उसको उल्लू बनाएं, तो वो चीज़ नहीं होती। और इसी वजह से होता ये है कि खुद को गालियाँ सुननी पड़ती हैं, खुद को बुरी बातें सुननी पड़ती हैं। तो पड़ोसी मुल्क में जो इस वक्त यूट्यूबर्स गैंग का जो चल रहा है, जैसे मैंने लास्ट जो मेरा वीडियो आपके साथ था, अगर आपने नहीं देखा हो तो ज़रूर देखिएगा, जिसमें मैंने जिक्र किया था कि पाकिस्तानी खिलाड़ी अगर चले, पहले तो मुझे नहीं समझ आती है कि बॉर्डर पर कुछ होता है उनका रुख Pakistan पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का, आ, उनका जियो पॉलिटिक्स में लेकर भारत को रुख कुछ और होता है, आ, उनका जो उनका सोसाइटी का स्ट्रक्चर जो है भारत को लेकर उसका रुख उन्होंने कुछ और बना दिया है, बहुत बेहद नफरत भारत से। और जो उनका जो जहाँ पर उनको मुनाफा होता है, जहाँ पर उनको प्रॉफिट होता है, वो रुख उनका कुछ और होता है। तो मैंने इस इस मुद्दे पर कुछ कुछ बात की थी और जो अभी हम उनका यूट्यूबर्स का भी देख रहे हैं, खिलाड़ियों के बाद जो उनका हम देख रहे हैं मुनाफा कमाने का एक बहुत बड़ा जरिया जो बन चुका है वो यूट्यूब बन चुका है। अब ये चलिए ठीक है, यूट्यूब जो है एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप डिफ़िकल्ट से डिफ़िकल्ट, मुश्किल से मुश्किल कॉन्सेप्ट को भी ईजिली समझ सकते हैं, क्योंकि बहुत ऐसा यहाँ पे कंटेंट अवेलेबल है जहाँ हम चीज़ों को आसानी से समझ सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ ये सोशल मीडिया जो है ना, ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म भी बन चुका है जहाँ बड़ी ही आसानी से आप नैरेटिव सेट कर सकते हैं, बहुत आसानी से। दुनिया इस वक्त जंगों में बढ़ चुकी है, एक एक मुल्क का पक्ष ले रहा है, एक एक मुल्क का पक्ष ले रहा है, एक एक ऑर्गेनाइजेशन का पक्ष ले रहा है, एक, एक दूसरी ऑर्गेनाइजेशन का पक्ष ले रहा है। यूनाइटेड नेशंस का कोई रोल ऐसा समझ में आ नहीं रहा है, जो उस पर सवाल भी खड़े हो रहे हैं कि कितना इस दुनिया की जंगों में मदाखलत करने में या उनको ख़त्म करने में या उनको शुरुआत ही ना हो, उन सब में यू एन का कितना बड़ा रोल है, ये उसके किरदार के ऊपर भी एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगाता है। तो यूनाइटेड नेशन पे एक बड़ा सवाल खड़ा होता है और जितने भी इंटरनेशनल इदारे हैं उन पर सवाल खड़ा होता है कि आखिर ये जंगें क्यों नहीं रुक रही हैं। अब इन सब में एक बहुत बड़ा सवाल आता है, इंसानी हुकूक के बारे में, ह्यूमन राइट्स के बारे में बात आती है कि उनके हुकूक जो हैं, जो हमारी, हम इंसान हैं और हमारे हमें कुछ फंडामेंटल राइट्स मिले हुए हैं, सारी दुनिया में वो सबको राइट्स मिले हुए हैं, हमें जीने का हक है, हमें अपनी बात रखने का हक है, हमें आज़ादी है, वो तमाम। तो यूनाइटेड नेशंस में जब ये बात आती है और रेजोल्यूशन पास करने की बात आती है, बहुत सारी ऐसी बातें आती हैं जहाँ पे वोटिंग का मुद्दा आता है। जैसे अभी हमने देखा गाज़ा पट्टी को लेकर जो यूनाइटेड नेशन में हुआ वोटिंग, तो उसमें भारत ने अपना वोट जो था ना वो खिलाफ दिया ना वो सपोर्ट में दिया, क्योंकि वहाँ पर हमास को लेकर किसी तरह का कोई स्टेटमेंट ऐसा था ही नहीं जिस पर ये बात दुनिया तक मैसेज जाए कि अगर कोई कोई एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन किसी जंग की पहल करती है तो उसका खामियाजा उस मुल्क के बाशिंदे उठाते हैं, जो कि हम फ़िलिस्तीन के लोगों का देख रहे हैं, जो आम नागरिकों की जो हलाक हो रहे हैं, जो ज़िंदगियां जा रही हैं। तो जंगों से किसी का भला नहीं होता और भारत इस बात को जानता है। किसी भी तरह के अतिवाद को, आतंकवाद को, जो हम बोलते हैं ना एक्सट्रीमिस्ट रेडिकल माइंडसेट जो होते हैं, जो हर चीज़ को अति में देखना, अति तो किसी भी चीज़ की अच्छी नहीं होती ना। आप जब एक्सट्रीम लेवल पर कुछ करें वो अच्छा नहीं हो सकता, तो भारत उसको कैसे सपोर्ट कर सकता है? बिल्कुल नहीं। तो भारत का रुख वहाँ साफ था कि भैया सबसे मेन बात यह है कि हमास को तो क्रिटिसाइज़ करना चाहिए था, उसकी गलती का तो एहसास उसे कराना चाहिए था, उसके लिए तो सारे दुनिया को एक साथ होना चाहिए था, नहीं हुआ। अभी हम क्या देख रहे हैं, पड़ोसी मुल्क Pakistan, इनका मैंने कहा ना खिलाड़ियों के बाद जो इनका दो सबसे बड़ा कमाई का जरिया बन चुका है वो यूट्यूबर्स का फ्रेटर्निटी, जो इनका यूट्यूबर्स गैंग है मैं बोलूँगी, उन लोगों का क्या हो चुका है कि एक नैरेटिव सेट हो रहा है, मुनाफा हो रहा है। I S P R Pakistan में इनको ऊपर कोई बैन नहीं लगा रहा है और लगाएगा भी नहीं, लिख कर रख लीजिए आप। भारत की तरफ से डिमोनिटाइज नहीं किया जा रहा है, नहीं किया जाएगा, क्योंकि तारीफ हो रही है ना उसमें, तो तारीफ वो तो एक नैरेटिव चल रहा है ना, उसमें हमारे भारत के लोग जो हैं, अरे कमेंट तो मुझे पूछिए मत, जो आप लोग मुझे लिंक्स शेयर करते हैं ना, मैं जब उन उन वीडियोस पे, वैसे तो मैं क्या ही देखूँ, इन लोगों की इतनी भरमार हो चुकी है ना, इस पूरा नैरेटिव गेम की इतनी भरमार हो चुकी है, ये एक नया वॉरफेयर हो चुका है कि आप कहाँ तक वीडियो देखें और किस किस की देखें। आप नैरेटिव सेटिंग में कमी थोड़ी ना कर रहे हैं, कोई किसी को कुछ कह रहा है तो कोई कुछ, लेकिन जो इनके मुल्क के अंदर असल हकीकत है, पहले आप ये वीडियो देखिए वो क्या चल रहा है। Afghanistan के जो सालों से इनके यहाँ रहते आ रहे हैं शरणार्थी, उनको कितना आसान रहा Pakistan के लिए निकालना, एक झटके में, ज़रा देर नहीं लगी। और ये वो मुल्क है जो भारत के ऊपर बातें बनाता है। भारत में रोहिंग्या का क्या स्टेटस है, भारत में Afghanistan से कितने लोग हैं, भारत में और ममालिक का कितना आ, कितनी हिस्सेदारी होनी चाहिए, भारत में मुस्लिम किस हालात में है, you know एक एक नैरेटिव सेट किया जाता है ना। अब उसमें वो मीठा मीठा बोलने वाला एक पूरा यूट्यूबर्स का फ्रेटर्निटी खड़ा हो गया है, और बाकी जो जहर उगलना है, जो अतिवाद करना है, उसके लिए इनके दहशतगर्द इदारे हैं। और जो रही सही कसर है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में जाकर वो इनका जो इनका फॉरेन मिनिस्ट्री है, जो इनके वज़ीर आज़म है, जो इनके स्पोक पर्सन होते हैं, वो सब उसको पूरा कर देते हैं। तो ये तो एक, एक अच्छा चल रहा है। पर Pakistan में क्या हो रहा है, Afghanistan के बाशिंदों को जो सालों से ले रहे थे उनको कितना आसान था इन लोगों के लिए निकालना, और उस पर कोई बात नहीं कर रहा है। भारत जो कि हमेशा मानवीय हुकूक के बारे में बात करता रहा है। Afghanistan में भारत ने जो भी कुछ निर्माण किया है वो वहाँ के आम नागरिकों को ध्यान में रखकर किया है। तो हम लोगों को यहाँ बहुत सतर्क रहने की ज़रूरत है। बहुत आसान है भटक जाना। आप ये वीडियो देखें, Afghanistan के जो बाशिंदे हैं, तालिबान की हुक्मरानी के वक्त, तालिबान जब काबिज़ हुआ Afghanistan में, उस वक्त भी लोगों को, जो आम बाशिंदे हैं, अभी तक वो उस परेशानी से नहीं निकले हैं। बच्चियों की एजुकेशन को बंद कर दिया गया। You know, ये जो Pakistan है ना, जो सो कॉल्ड इस्लामिक कंट्री है, ये फ़िलिस्तीन पे बात कर रही है, ये एक नैरेटिव सेट कर रही है, हज़ारों मील दूर बैठे फ़िलिस्तीन पे बात कर रहे हैं, लेकिन इनके मुल्क के अंदर क्या होता है, माइनॉरिटीज़ के साथ क्या होता है, उस पर कोई चर्चा नहीं। कोई यूट्यूबर उस पर बहुत बड़ा, वो एक मंदिर वाला इशू हुआ था तो इन लोगों ने अपने आप को इस तरह से, वो भी एक नैरेटिव के तहत हुआ था। तो अभी आप देखें ये क्या चल रहा है, आप ये छोटा सा वीडियो देखें, उसके बाद वापस बात करते हैं।
Pakistan की सरकार ने देश में रहने वाले लाखों अफगान नागरिकों और शरणार्थियों पर एक बड़ा हमला कर दिया है। Pakistan की सरकार ने देश से सत्रह लाख अफगानों को उठा उठाकर फेंकना शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि टी टी पी के आतंकी हमलों से बौखलाई Pakistan की सरकार ने Afghanistan की तालिबान सरकार से बदला लेने के लिए इन शरणार्थियों को एक नवंबर तक देश छोड़कर चले जाने के लिए कहा था। Pakistan का कहना है कि तालिबान की सरकार ही टी टी पी को पालती है, जबकि Pakistan के पास इसके कोई पुख्ता सबूत नहीं है। लेकिन इसके बावजूद Pakistan ने Afghanistan से बदला लेने के लिए अफगान शरणार्थियों को देश से धक्के मारकर निकालना शुरू कर दिया है। Pakistan में बसे अफगान शरणार्थियों के घरों को तोड़ दिया गया है। छोटे छोटे बच्चों और बूढ़ी महिलाओं समेत लाखों अफगानी शरणार्थियों को Pakistan की सरकार ने ट्रकों में भरकर बॉर्डर पार फेंकना शुरू कर दिया है। खबरें तो यहां तक हैं कि जिन लोगों ने जाने से मना कर दिया उन्हें चुपचाप मारा जा रहा है। मक्कारी देखिए कि Pakistan एक इस्लामिक देश है, लेकिन इसके बावजूद Pakistan में Afghanistan के मुसलमानों को मारा जा रहा है। अब आप अंदाजा लगाइए कि Pakistan के हिंदुओं की क्या हालत होगी। हैरानी तो इस बात से भी होती है कि Pakistan की सरकार अफगान शरणार्थियों को जानवरों की तरह भगा रही है, लेकिन कोई मुस्लिम देश इस पर बात करने के लिए तैयार तक नहीं है। हैरानी की बात देखिए कि जब भारत सरकार ने देश में बैठे अवैध बांग्लादेशियों और रोहिंग्याओं की सिर्फ गिनती करना चाही थी तो सत्तावन मुस्लिम देश रोने लग गए थे, पश्चिमी देश छाती पीटने लगे थे, ह्यूमन राइट्स वाले तो मातम मनाने लग गए थे। भारत अगर पूरी इज्जत के साथ एक शरणार्थी को भी देश से निकाल दे तो ऐसा माहौल बना दिया जाएगा कि दुनिया खतरे में आ गई है। हमारा मानना है कि सत्तावन मुस्लिम देशों को इन सत्रह लाख अफगानिस्तानियों को अपने देश में शरण देनी चाहिए और Pakistan को दी जाने वाली सारी आर्थिक मदद बंद करनी चाहिए। लेकिन हम जानते हैं कि मुस्लिम देश ना तो अफगानियों की मदद करेंगे और ना ही फिलिस्तीनियों की।
बहरहाल जाते जाते जानकारी के लिए बता दें कि Afghanistan के लोगों की Pakistan पहुंचने की शुरुआत साल उन्नीस सौ उन्यासी में हुई थी। उस समय सोवियत संघ ने Afghanistan पर हमला कर दिया था और करीब पचास लाख Afghanistan के लोग Pakistan में आ गए थे। इसके बाद Afghanistan से दूसरा बड़ा विस्थापन साल दो हज़ार इक्कीस में हुआ, जब Afghanistan की सत्ता पर तालिबान का कब्जा हो गया था।
तो दोस्तों आपने देखा Pakistan में जो इस वक्त हालात हैं और ये जो लाखों अफगानियों को इस तरह से उनको बेघर करके उनके ऊपर हमला और बहुत सारी रिपोर्ट्स आ रही हैं, बहुत कुछ है। अब क्या हुआ है इस पूरे ही आप जो पूरा चलन चल रहा है ना कि ये बात करेंगे pelastine के ऊपर, जो हमारे मुल्क के अंदर बंद दिमाग लोग बैठे उन्हें अपने दिमाग खोलने की ज़रूरत है। आप एक ऐसे महफूज मुल्क के अंदर बैठे हुए हो जहाँ अगर आप आपस में आ, अमन और सुकून कायम करने की एक एक पहल भी करोगे ना तो ये मुल्क हमेशा सुंदर बना रहेगा, कायम रहेगा, खुशियाँ रहेंगी। किसी भी तरह से अपने आप को पॉलिटिकली और रिलीजियसली अपने आप को इंडल्ज मत करो उन चीज़ों में जो गलत है। लेकिन हमें अभी समझने की ज़रूरत है कि पूरा यूट्यूब गैंग Pakistan में, सहाफ़ियों का गैंग Pakistan के सो कॉल्ड इनके जो इनके जर्नलिस्ट अमन की आशा वाले कितनी बात कर रहे हैं इस पर, कितना उन्होंने इसको एक मुद्दे के तौर पर रखा। क्यों? क्योंकि एक जो यूट्यूबर्स का गैंग है वो हर वक्त भारत की तारीफ़ है, प्राइम मिनिस्टर हमारे उनकी तारीफ़ है, हमारे देश के अंदर की पॉलिसीज़ के बारे में जिक्र, एक कोई चीज़ होती नहीं है, इन लोगों को न्यूज़ जो है वो पहले से मिल जाती है, ये उस पर कर रहे हैं। दूसरा आप देखिए इन्होंने पूरे दुनिया का ध्यान जो है और ख़ास करके हम भारतीयों का भी ध्यान जो है वो अब World Cup चल रहा है तो इन्होंने उन मैचेस की रोज़ रोज़ उस तरह से उनके बारे में पब्लिक रिएक्शन लेना, ये लेना वो लेना, बातें करना उसमें कर रखा है। मगर मैं बात ये कहती हूँ, जब हमारे यहाँ सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के बारे में जो भी कुछ उस वक्त चला उसमें सबसे ज़्यादा आग में घी डालने का काम जो है वो Pakistan की तरफ से हो रहा था। इनके सहाफ़ी बैठकर बड़े बड़े तस्करे कर रहे होते थे और भारत में जो इस पर नैरेटिव सेट कर रहे थे उनको पाकिस्तानी देखते थे बड़े गौर से, बड़ा खुश खुश होकर। अब Afghanistan के लोगों के साथ जो हो रहा है इस पर कौन बोलेगा, इस पर कौन ट्रेंड चलाएगा, कौन इस पर बात करेगा, कौन एक मुहिम छेड़ेगा। इन पाकिस्तानी यूट्यूबर्स का जो गैंग है भर भर के जो बेवकूफ़ बनाने को बैठे हैं, अपने पीछे अब ये भारत का झंडा भी लगाने लगे हैं। विराट कोहली की टी शर्ट लगाई जाती है, एक शख्स वो बोलता है कि मैंने चैलेंज किया है, मैंने चैलेंज किया है। चैलेंज मुझे नहीं समझ आती इन लोगों की। अब हमें और आपको फैसला करना है कि बेसिकली हम किस ओर जा रहे हैं Afghanistan को लेकर। इसीलिए Afghanistan Pakistan Afghanistan के जो आम बाशिंदे हैं वो पाकिस्तानियों से नफरत करने लगे हैं। अगर वाकई में आप इस्लामिक कंट्री होने का दम भरते हो, आप आलम इस्लाम की चिंता में पड़े हो, आप उम्मा की फिक्र करके दिखा रहे हो, ना ही कभी ये उइगर मुसलमानों के बारे में बात करते हैं, ना ही कुर्दिश मुसलमानों के बारे में बात करते हैं, ना ही रोहिंग्या मुसलमानों के बारे में बात करते हैं, ना ही अफगानियों मुसलमानों के बारे में बात करते हैं, ना ही इन्हें Pelastine का भी इनको कोई फिक्र नहीं है। इनसे आप बात करवा लीजिए, सिर्फ और सिर्फ बातें। लेकिन अगर आप इससे ये कहेंगे चलिए आपको इतनी फिक्र है तो आप ज़रा जाइए गज़ा पट्टी पर जाकर ज़रा अपनी जान दीजिए और उन मासूमों को बचाइए जो हमास की वजह से ये जंग छिड़ी और अब Israel पीछे हटने का नाम नहीं ले रहा है। वो कह रहा है कि भैया ठीक है तुमने छेड़ी तो हम भी इसको ख़त्म ही करके छोड़ेंगे। जबकि पूरा अगर आप पढ़ेंगे ना, बहुत गहराई में जाएंगे ना, Israel और Pelastine और गाज़ा, ये सब आप इसका जब पूरा हिस्ट्री पढ़ेंगे और फिर जियो पॉलिटिक्स पढ़ेंगे और इसमें जो इस वक्त हालात हैं उस सूरत हाल को जब आप एनालिसिस करेंगे तो आप देखेंगे हमास खुद से बना हुआ नहीं है, हमास को बनाया गया है। और जो बड़ा भोले लगते हैं ना ये कंट्रीज, फॉर एग्जांपल ये आप एक दिखा दीजिए मुझे प्रोटेस्ट, सऊदी अरब में कोई प्रोटेस्ट हुआ हो, चौक चौक स्क्वायर एक जगह है सऊदी अरब में, हलाक कर दिए जाएंगे, ख़त्म कर दिए जाएंगे। प्रोटेस्ट करके दिखाएं फ़िलिस्तीनियों के समर्थन में ज़रा जाकर पाकिस्तानी वहाँ पर, या खुद सऊदी में रहने वाला कोई व्यक्ति अगर इस तरह की कोई हरकत करेगा जो वहाँ के कानून के ख़िलाफ़ है, क्या वो इस्लामिक कंट्री नहीं है? तो एक होता है जियो पॉलिटिक्स, जिसमें फॉरेन पॉलिसीज़ को लेकर जो जो लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म को लेकर जो इनके गोल सेट हैं, जितनी भी इस्लामिक कंट्रीज़ हैं, तो इनका देखिए मिडल ईस्ट का, अगर ये चाहते तो ये जंग ना ही शुरू होती और अगर हो गई थी तो वो ख़त्म होती, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जहाँ जिन चीज़ों की आलोचना करनी थी नहीं की गई, बल्कि उनकी तारीफ़ की गई। अब पड़ोसी मुल्क Pakistan में अफगानिस्तानियों का ये जो हशर नशर हो रहा है, इस पर पाकिस्तानी बात नहीं करेंगे। Pakistan का I S P R इनको इतनी छूट नहीं देगा। एक दो वीडियोज़ आप देख लेंगे, छोटा मोटा रिएक्शन देख लेंगे, वो ज़रूरी है, अदरवाइज शक नहीं हो जाएगा हम लोगों को कि इन्होंने तो कोई बात ही नहीं की। तो आप एक दो वीडियो देखेंगे, अदरवाइज मैं कोई ऐसा ट्रेंड नहीं देख रही हूँ इनको रोकने के लिए। ये जो इतना बड़ा गैंग है यूट्यूबर्स का, ये कोई बात नहीं कर रहा है। अगर हम यहाँ पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के वक्त में जिस तरह के हालात भारत के किए गए, अगर हम यहाँ पर खुलकर बात कर सकते हैं अकेले दम पर अपने मुल्क के भलाई के लिए, तो किसी भी एक का बोलना ज़रूरी है, चाहे वो आपका कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड ना हो, आपका कोई मीडिया घराने से ताल्लुक ना हो, आपको कोई कोई स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ना हो, लेकिन आपका बोलना ज़रूरी था। इसीलिए बात की थी दोस्तों, एक अच्छी नीयत के साथ बात की थी। उसके बाद चीज़ें क्या क्या हुई, पाकिस्तानियों का तो पूरा गैंग है, बट ये लोग क्यों बात नहीं कर रहे हैं, नहीं करेंगे। तो खैर अभी आप देखिए लाखों अफगानिस्तानियों को Pakistan से निकालने की मुहिम छिड़ गई है। और जैसे कि मैंने शुरू में किया कहा था ना कि इंसान की ख्वाहिश की कोई इंतहा नहीं, दो गज ज़मीन चाहिए दो गज कफन के बाद। इन पाकिस्तानियों की ख्वाहिशों की कोई इंतहा नहीं, पैसा इनको आप देते रहिए। और सबसे अफसोस की बात यह है कि इस डॉलर मेकिंग में, इस नैरेटिव मेकिंग में ये जो पूरा ये जो इनका इमेज स्ट्रॉन्ग किया जा रहा है कि एक वक्त ऐसा आ जाएगा कि तब भारतीय अगर इनके खिलाफ बोलेंगे तो जयचंद भारत में बैठे हुए भारतीयों को गाली देंगे, मगर इनको सपोर्ट करेंगे जो कि कर रहे हैं। तो आप देखिए इस सब सूरत हाल में उनको सपोर्ट करने वाले, उनको साइलेंट हिडन सपोर्ट मिल रहा है भारत से ही, चाहे वो भारतीय व्यूवर्स की तरफ से मिले, चाहे वो भारत में दिमाग लगाकर इनको जो पीछे से सपोर्ट किया जा रहा है वो मिले। तो मुझे बहुत ही इस चीज़ का हमेशा अफसोस होता है। और जैसे कि मेजर गौरव आर्य साहब कहते हैं हमेशा से कि इस मुल्क के किले के दरवाजे हमेशा अंदर से ही खुले हैं। तो ये Pakistan में चल रहा है अफगानिस्तानियों का हशर नशर, माइनॉरिटीज़ का तो वहाँ पे बुरा हाल था ही, अब जो रिफ्यूजीज़ हैं उनका भी बुरा हाल कर दिया है इन लोगों ने। जो जो बेचारे माइग्रेट होकर इधर से उधर, जिनके हालात इतने बदतर हैं, जो एक मतलब एक उम्मीद थी ना उन्हें कि तो इस्लामिक कंट्री है Pakistan, यहाँ से हमें कैसे निकाला जा सकता है। लेकिन ये हमारे सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पे बात करेंगे, वहाँ सवाल खड़ा करेंगे, लेकिन इनके खुद के मुल्क में क्या हो रहा है ये इस पर कोई बात नहीं करेंगे। तो भारत पर बात करेंगे, भारत की हर पॉलिसी पे बात करेंगे, भारत का ही मुद्दे पे बात करेंगे। तो ये जो इन लोगों का चल रहा है जस्ट because इनको फ़ायदा है, चाहे वो नैरेटिव से हो, चाहे वो पैसे से हो, चाहे वो इनकी इमेज से हो, हर चीज़ से मजबूती मिल रही है और वो मजबूती देने वाला खुद भारतीय है। और Afghanistan में जो इस वक्त हालात हैं और अब Pakistan में अफगानियों को निकालने की जो मुहिम छिड़ गई है, उस पर आपकी क्या राय है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय हो प्लीज़ अपने प्यारे शब्दों का इस्तेमाल कीजिएगा और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। और इस बात पर ज़रूर सोचें कि Pakistan में यूट्यूबर्स गैंग, Pakistan के खिलाड़ियों का गैंग, पा, Pakistan के इस्टेब्लिशमेंट का गैंग, Pakistan के पॉलिटिशियन का गैंग, सहाफ़ियों का गैंग, ये जो इनका पूरा गैंग, इनकी ग्रुपिंग ग्रुपिंग जो हो गई है ना, और इसको सपोर्ट कर रही है खुद पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट। और सुमित पीर जी या ऐसे बहुत सारे लोग हैं, मेजर गौरव आर्य साहब, उनका जो एनालिसिस है ना उसे हल्के में मत लीजिए, सोचिए समझिए। हम बेसिकली कहीं ना कहीं अपने मुल्क को तो नुकसान नहीं पहुंचा रहे हैं एंटरटेनमेंट के नाम पर। बहुत बहुत शुक्रिया, अपना और अपने इस प्यारे का ख्याल रखें। फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। बहुत शुक्रिया, जय हिंद।